हलो स्टूडेंट वेलकम ओन मैं लार्ण शाटन इंग्लिश पुझाबियंड हिंदी यूट्यूब चैनल ते आज जैसी करांगे चैप्टर 22 दी हाविंग प्रिंसिपल सेक्शन वन स्टूडेंट जदो भी किसे इस स्ट्रोकश थो कें स्ट्रोक जिमे के रबिट तो बात टी आरे होवे तांट डी तो पहले वाला स्ट्रोक चीं हाफ कर सक्देएँ ती और डी वास्ति जिमे के वर्ड रैबिट और एक तो बद स्टोक्स होन तां असी स्टोक नो किसे स्टोक वास्ते टी ओ डी वास्ते अददा कर सदें जिमें जे कल्ला भी हुन्दा ता फेर असे नू डार्क स्टोक नू डार्क लिए दगर दे लाइट स्टोक नू लाइट ली बट हाफ स्टोक तो पहला जब आच कोई पूरा स्टोक वी होना जिरूरी है जिमें रैपिट एथे आरा रहा है ता इसलिए है बी नूँ टी वास्ते अधा कर लांगे रैपिट रैपिड आर पी नूँ असी डी वास्ते भी अधा कर लांगे ते एक तो बाद स्ट्रोक्स हो ना ता एक स्ट्रोक नोँ है टी और डी वास्ते किसे लिए अधा कर सकते हैं जिमें क्रेडिट के आर और डी नूँ टी वास्ते अधा कर लांगे क्रेडिट ते डी ते बी नूँ असी टी वास्ते अधा कर लांगे डेपिट जेसी इनल स्ट्रोक्स नोँ पूरा लिख दे ता साड़ा आउटलाइन यह हुंदी बट पी नूँ असी डी वास्ते अधा कर लांगे जेदो पी नूँ अधा कर लांगे ता डी ए दे वीचे मर्ज हो जेगा पी दे वीचे इस तरहीं बी जेसी पूरा लिखिये ती ओड़ाण आउट यह हुंदी बट जेदो थी बी नूँ खाफ कीत ता ता आउधे वीचे ए टी इसे तरहीं वार्ड क्रेडिट जेसी इनू डी ते टी पूरा पाया हुंदा ता साथी ओड़ले ने हुंदी बट डी नू अद्धा करांगे ता टी यह वदे विच्चे मर जो जेगा इसतरा having principle जड़ा हे कम करता है इसतरा ही वर्ड डेविट ते honored honored असी लिखे ता इसतरा लिखे दे बट honored honored डी वास दे अद्धा करदांगे apply जैसी लिखे ता इसतरा लिखे बट applied डी वास दे PLN में हाफ करके लिखांगे ता किसी भी स्टोक में हाफ कर सदे हैं जैसे किसी स्टोक में हाफ करते हैं तो दे विचे टी ओडी दी अडीशन हो जादी है सो जे किसी स्टोक में फाइनल हुक जा डिप्थांग लग गया हुए फेर सानों फेर असी स्टोक टी ओडी किसे लिए भी अता कर सदे हैं जिमें के पेव वी हुक बट पेवड डी बाद विचे आगया पेव तों पेव अल्लडी लिख्या है इन्हों से डी वास्ते अद्दा कर देंगे पेवड टैन्ट 10 असी इस्तर ले न हुक लाकी ते हैं जीिंग अड़ां वही वास्ते जिमें कर Assistant तैन्ठ लिखे ही टी वास्तिकरता तैंट और तैंड दुल्ना वास्ते या सिद्दा कर साद है, ती ले भी और डी ले भी दुन्ना ती आउट्ट लेग्ड ही बनेगी लिकने कॉरडिंट रोस की लिखरेंगी, तैंट या टैंड में ट ले अमनुन और में और मेंडुना, सबी में में फूब्ट फॉब वाम उनोछजी टी वास इंधा करतांगे मेंट ते मेंडड फॉबस टी मेंड फॉस्विढू सब्सक्रेड़ वुक्त फॉब्ट यंदि ती और टी एड़ होजेगी मेंडे पढ़ी होग तो जये ते डिप्थांग लग गया हुए जिमें के फ्यू एफ ते एफ ते यू अबल बट फ्यू फ्यू तो अग्गे फेट सा डिगल फ्यूड बन जन्द वर्ड डी आगया तां फिर इन्हों डी बास्ते अद्दा करतांगे प्राओड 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 प्राओ ते डी वास्ते ही एद्धा कर देता प्रवुनु ते जदो ही नू हाफ की ता फेर इनू सी थू द लेन नहीं लिखांगे बलके थार्ड पोजीशन विच वी इस नू लिखांदी ओन द लेन ही लिखांगे हाफ तु को सब्राए रजुका चाहिं लेंघर प्रेक्च में लिखांगे लाइड स्ट्रोक के याँ प्लेटी यह से थेल में। प्लेड लोटे आ थेलियों किल थी थेलियो हाफjest थेल पलेड़, पिलन desarrollo यह सेमें। डी वास्ते हाफ करतांगी, प्लेट, प्लेट, इस त्रहीं वर्ड थाउ, जी में इत्थ, था, आव वावल, थाउ, बट्ट एन्न वसीं टी वास्ते अध्दा करतांगी, थाउट, बट्ट जे वर्ड हुए थाउड, ता फेर डी श्टोक, पूरा लिखांगी, जदो कही श्टोक नूँ, जदो इत्थे फाइनल हुख लगी सी, ता है टी और डी किसे लिए ब्याता कर से देहीं, जे डिप्थाउग लग गया वया है, ता भी टी और डी किसे लिए ब्याता कर टोक नों डी लेई वे टी लेई वे जो डिपतोंगा फिर डी तरे टी लेई वी वाट जिदो केस्टोक ना फाइनल कना लिगिया स Whew तोफ इसी लाइट स्टोक नो piş लेदा कर देया और डार्क स्टोक नो डार्क ली जिभाक एक ए वर्ड । प्लेट बट प्लेड डी स्टोक पूरा लिखांगे क्योंकि पी लाइट स्टोक है डी डर्क है लाइट वास्ते जिमें के टी लाइट है पी और लाइट है पी अल्ले नो असी टी वास्ते द्दा कर देता है हाफ कर लिए थार्ट इतनों ही टी वास्ते देदा बत थार्ड डी स्टोक पूरा लिखा नेक्स्ट पोइंट है जदु लाइट स्डोक नोसी लाइट ले था किता हाफ किता और डार्क स्टोक जी में बी ब्रे इन्हों सी डार्क वासते डी ब्रेड उनगे डी आगया था डी वासते हाफ करांगे बट जी वर्ड वे ब्राइट फिर भी यार डारक है लाइट लेगे अद्धा नहीं करांगे सो इस तरहें ग्रेड जी आर डी वासते अद्धा करांगे हाफ करांगे जी आर जी में के ग्रेड ग्रेड पैंज लिए देयां ग्यार बट जैसे वर्ड आगया ग्रेड ता डी वासते हाफ कर देता डी भी डारक है और ग्यार भी डारक है बट जी ग्रेड वर्ड आएगा ता टी वास्ते से डार्क नहीं करांगे बल्लिके टी स्ट्रोक पूरा लिखांगे सो नेक्स्ट पॉइंट है ऐसा डेको लग जदों किसे स्ट्रोक नोसी अद्दा करते हैं जिमें के वर्ड फाई फाइट टी वास्ते हाफ करतांगे टी दी अडिशन होगी बट्ट जदों जिमें फूल स्ट्रोक तो बाद जड़ा वावला आ रहे है प्राइमरी स्ट्रोक जिन वी कैसर देनूं टी वास्ते सी हाफ कीता है नो एफनूं प्राइमरी स्ट्रोक नाली पड़े जाएगा ता अगे उस्तवाद टी पड़े जाएगा जीद लिए अद्दा कर रहे हैं टी जांडी फाइट ओफ बट ओफ्ट सीख बट सेक्ट मतलब ए नहीं कि भी एफ दा किता दा टी एड़े जोगे तफ टी बण गया तगे आई पड़े फटाई इस तरह नी शेक्ट अपायन नो पेलना स्टोक नो पड़ांगे एफ फेर वावल पड़ांगे फेर जीद लिए दा किता टी ली ओपड सो सीकर इंज लिए नहीं एस दा सर्कल के आरहो को वाले पास से सीक्रेट होन सीकर अल्रेडी लिख्या है अगे टी दी सौंड आ रही है तहां टी बास्ते से हाफ कर दांगे एस के आपने सीक्रेट सो सेक्रेट लाइट एवर डार्क वर्ल तो इस तरहीं फिर नेक्स्ट पैंट आजन्दा हां डिकोलर जदों हाफ लेंथ स्टोक तो बाद लगन वाला सर्कल एस लिख देयां ता उन्हों सी जिद ली टी ओव डी तो बाद पढ़ देयां जिमे के वर्ड कोट के नूँ असी हाफ कितात टी वासते है कोट बट अ कोट से कोट ऐसी है जिद दे लगखाए अगे सरकल लिख दो मागे ते लिख जानवाला सरकल जड़ा है एन्नू असी टी ओडी तो बाद पढ़ागे जिमें के नूँ असी टी लिए देक ता कोट फिर गया ऐसा आगया कोट से दें माउंट बट माउंट से एस सरकल हुक दे विच लग गया एम नूँ एन्न हुक लाके सी टी वस्ते अद्दा करता माउंट जैसी कल्ला माउंट लिखिये ता इंज लिख दे जैन्वा तक हाफ कर दिये तांफे टी दी अडिशन होजन दिया तो माउंट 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 इस तरही वर्ड रेंट आर नूं एन्हुक आर नों सी सिंगल आई आँर आजे तांवन नूं आसी हाफ नि कर दें जीमें r प्रक्राइब सी अद्दा करना हुए वर्ड जीमें के रेट अवन आँर हाफ नि करेंगे इस त्रह और जड़ा एंड पढ़े जानदा प्लिक आपेगा जिमें के वर्ड राइट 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 वर्ड असी इत्थे लेह लें देया ता फिर सानों राइट पूरा लिखना पढ़ेगा जैसी आर हाफ करके लिए ता यह सानों एंड ज्यां शुट पढ़े जा सकता है जैसी कि राइटस ता फिर उन्हाफ करके लिखिए ता इह एंड इज एड हैस भी पढ़ सकते हैं तांगर के सी आर नू कले नू टी वास्ते जा अगे एस वास्ते अधा एस लग्या हुए तां हाफ नहीं कर दे बट जे उनू हुक लगी हुए जिमें के रेंट आर नू एन हुक तां टी वास्ते फेरसी अधा कर सकते हैं रेंट बट रेंटे षेर आर नू आ ही अधा कित आर रेंटे नू ग्डियाब अखे एक प्रकारे। रिफ्ट, गज़ आर्नो एक फूक, ते टी वासते हाफ करता। रिफ्ट, ज़ा पर कला रिफ्ट लेहें रिफ्ट, ते अग्गे अग्छा टी रिफ्ट वासते हाफ करता। कि रिफ्ट जदो हाफ कर देयां ता उस वक्त थार्ड प्लेस वावल हों दे बावजूद भी असे नों अन्द लेंग लिखते हैं हाफ हाविंग स्टोक जिया जिवर्ड रिफ्ट्स ता फिरे सर्कल इंसाइड दी फुक लग जन्द हाफ स्टोक उस त्रही देगा रिफ्ट्स फिर एच जदो भी अलॉन कोई होर स्टोक ना होवे दिनल ता इन्हों ही एदी हाफ लेंद्थ स्टोक जड़ा है एच हमेशा फिर आप पोड़ यूज जाल ना होवे हेमें फोल्च का स्टोक परनाओ राव हाफ लगी हाथ है हेज़ कोई होड पिर उन्द्थ त्रोक ना होवे जिमें वर्ड हांट एत्थे भी होर कोई स्टोक नहीं हुक हील गिवी है हाफ कर सकते हां हांट और अपवर्ड ही यूज करांगे हांट से एन हुक देविची ही सरकल लाजेगा हांट से हाफ्ट एच नुए एफ उकला के टी वास देशी हाफ करतांगे हाफ्ट और हमेशा अपवर्ड यूज करांगे जिदो हो स्टोक कोई डाल ना लग रहा हुए हाफ्ट सु इस तरह नेक्स्ट वर्ड है कैसे डेकोल पिट जदो टी योडी तो बाद वावल आ रहा हुए फिर जिमें होन पिट पी नूँ आसी टी वासते हाफ करतांगे पिट बट जी अग्गे वोल आ रहा हुए फिर टी स्टोक वासते पी नूँ हाफ नहीं करांगे बलके पूरा स्टोक टी अपलाई करांगे पिटी थर्ड प्लेस वाल है इसलिए पी थूद लाइन ते टी पिटी ग्रीड गेयार नूँ असी डी ली हाफ किता बट ग्रीड दी त वाद अगर वोल है ताम फेर स्टोक पूरा लिखंगे ये उस्तरही है स्टुटन्ट जी में सरकल एस यूज़ कर दहीं एंड वीचे एस सरकल एस स्टोक पूरा लेदे ही नहीं त एस सरकल यूज़ कर पूरा लेदे वीचे हाफ कर लेंदे हैं टी ओडी ली स्टोक बट जे एंड जे वह लावे टी ओडी तो बाद फिर स्टोक पूरा लिख दे हैं सू नेक्स्ट पॉइंट है कि जदो स्टोक तो बाद ट्राइफोन आ रहा होए ता फिर उन्हों इसी हाफ नहीं कर दे जे डा टी ओडी वास्ते स्टोक नों हाफ नहीं कर दे डाइड डी आईवा ओलते डी वास्ते हाफ कर लेए बट डाया डम डी फेरसी डी वास्ते हाफ नहीं करांगे बलके स्टोक पूरा पांगे आई दे नल एदी सोंड आ रही हैं डाया डम कि ज़व दो वर्ड इक को जे आउटलेंट होवे तांदों ने वर्ड ऑउटलेंट जे डिफ्रेंस रखन वासते आसी लाइट स्टोक नो लाइट वासते हाफ कर देंदे हैं लेकिन डार्क वासते स्टोक पूरा जूज कर लेंदे जी में सिक्रेट तरह लिख दें हैं सिक्रेट इस तरह लिख दें हैं के आरो कवले बस ऐसर सीक्रेट टी वास ते अधा कर दिये तां सीक्रेट सेक्रेट एसक्रेट टे इत्थे हों लाइट लाइट श्रोक नोहीं डी वास ते हाफ नहीं करांगे जै हाफ करांगे तां फिर आउट लें सेम बनेंगी इत्थे ही टी वादी इत्थे हाफ कर दिये आउट लाइट स्टोक नोहीं लाइट बास ते हाफ कर दिया नंके लाइट सी टी वास ते हाफ करता फरक्रक्खनली जै सायक्रेट वर्ड गान्ट राट टी यहीं स्टोक पूरा यूज करल लिया धूएउज अन अवाइड एवर अवाइड उन थे वीन वही दी वास्ते अधा गिता ये इनविट एवर होगे फिर वीन वही दी वास्ते अधा हाफ नहीं करांगे बलके स्टोक पूरा यूज करांगे इन आविट इन वेड इन विट एवर सो इस्टराइवर होगे अच्छनो कि वास्ते अधा कर लांगे होटली बत होटल एच्छ नव थे रूग करांगे होटली बत होटल है तो नेक्स्ट वेल्ड राइट आर नोसी हाफ नहीं करांगे क्योंकि यह आर नोसी हाफ कर दें ताह वावल ना लगया वेता अग्गे जाके वावल नहीं छट जन दें यह एंड पड़े जास्त है तो जे राइट से इस तरह लिखे हाफ करके नोस पाई यह एंड इस भी पड़े जास्त है सो आर जदो भी अपवर्ड एकला होवे तैनोसी हाफ नहीं कर दें यह कोई अटेच्मेंट होवे देना जिमें एन होक एफ होक ता फिर एनोसी हाफ कर लन दें इस हालत विच्छ सी स्टोक पूरह लिखांगे राइट रैट्स रेंट रेंट अजी इस तरह लिख दें वाट आरे होक एन होक वाले बस सब्सक्राइस टॉक फ्र्न प्ले और रेंटी स होक एन्ठ वाले ऑदसी सर्कल आरे होक यू थी यहारे हो फिर स्टूडेट से बिख लागे शूड़ें थूक झरोड़में सुट्ड मोसूर। अरहाब स्टोक लएं तो अब अब दा लेन लिए जिए हाव लएं प्रिजा दिस्थिए उप्टिकल फर्स्ट ब्लेश्वल हैं नियुक्त लेंगे अब अब दा लेन लिख देया तो इस पॉइंट दिए लेक्रिश यही से हैं जिमें के ऑपिकल फ़ट्प्लेस लए हां विं यह वी यार ते वावल वावल कोई नहीं वी यार दिस सेकंड पुजिशन है वर्टीकल बट लाइटली यह वर्ड देखिये तां फस्ट प्लेस वावल है एल रिजे नौल टी वासते हाफ टा हाविंग स्टोक है अबव दा लेन जे सेकंड प्लेस वाला लेटली तहां ओन दा स्टोक के लेट जिम मेवर्ड जिए ली आ गया है डिए तर्ड प्लेस वालओ ड्ली देनल टील ये हाफ किता तामी असी ऑन दा लेंड ही लिख देन थार्ड प्लेसलोफ होई जदो हम स्टोक देनल सो इस तरह परिशिने न दिया हाविंग स्टोक दिया फॉल ऑफ़स्ट प्ल मेल्री मिलिटरी एम मिलिट्री तें फिर भी अप आयनों ऑंधा लेन:" लिखेंगे हैं"... तो इमालेट हो भी इसे हैंुवक्त-अए फिर भी स während minute ch s एमालेट ही लिखांगे जी स often FjArstical मैभी नफ गें रिज Ebola आएंगे, बेदियोन मिलिटरी लीखेंगे और टी एफ तो बाद थर्ड प्लेस वावल इश है और टी अफिशल तो ए नेक्स्ट वर्ड है टिंट टी नू थर्ड प्लेस वावल है जिमें के जे टीन निकला लगी देता हम थ्रूब दालें लिखे हम दा जे टील हाफ किता थर्ड प्लेस वावल हों देवा अव्यूद भी हाफ स्टोक जेड़ा है ओंदालें ही लिखे जन्दा है तो स्टूडेंट इस तरह एह चैप्टर सा ड़जड़ा इत्थे खातम हम दा है ते इस तो गे अभी वर्ड एक्साल जी जाया दी आन्ना उससी तरह ही प्रैक्टिस कर ले हो एक पे ते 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 न वर्ड लिखे ते उनना दी फिर शाट एंड देविच लिख कुट वासते के हाफ ओंदा लेन लिखांगे अकॉर्ड वासते ते अकॉर्ड वासते के आर हाफ अब दा लेन लिखांगे के अड वासते के आर हाफ ओंदा लेन लिखांगे गार्ड वासते गे आर हाफ करतांगे डी वासते ते अब दा लेन लिखांगे ग्रेट वासते गे केलवर्फ१ रफान बाव द लैन कार्ड़्द वास्ते भास्ते अंद लेन लिखांगे है केलह दी हॉ वल्य वास्ते भी केल दी आफर्व राम लिखांगे मिचल० Aww लेन लुल्द लीखांगे इकोल्ड ते कोल्ड गोल्ड डार्क लिख देयां ते दैट दी हाफ लिखांगे ओन दा लेन दैट बैक हथ है इस तरह चलावना गल्थ है जो के मैं भी इत्थी कट देना डबलिंग नहीं करनी विदाउड दी हाफ ओन दा लेन विदाउड ते विश विष्ड वास्ते अपा इस हाफ ओन दा लें लेदे हैं विष्ड तो इस तो के लेक्स सटेकोल पारग्राफ आजन देने दो एक साई 85-86 से उस त्रहें एक पे इते जिन्नी एधी शॉट्ण लिख सदे लिख लेना ते फिर अगले पेस ते फिर इस तो के लिख लेना शॉट् पूरा पूरा पेज प्रैक्टिस करना ते स्टुट्ण अगे सटेकोल स्पीड एक साहिए एसे परग्राफ नुमें 50WPM दी स्पीड ते जल्दी अपलोड करते हैंगा ते जेतों मेरा है मेथड अप्राउं दा जा मेरा चैनल अच्छा लग गया वे ता एन्नों लाइक शेर ते सब्सक्राइब भी कर देना ते बेल आइकन ना करना पूलना जरूर कर देना ते तोन मेरा अगे आउन वडिया वीडियो उपता के पहुंच दिया रहें फिर मिल दे अगली वीडियो वेचे डॉंट वरी बी हैपी